हेलो गाइस, स्वागत है आपका Amrita cuisine में। आज का रेसिपी बहुत ही झटपट बनने वाली है। बहुत ही कम मेहनत में आप छोले बनाकर तैयार कर सकते हैं और टेस्ट भी बिल्कुल बहुत ही बढ़िया आएगा। जैसे आप घंटों मेहनत करके बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा। और काफ़ी आसान तरीके से आप रेसिपी को बना सकते हैं। सभी को पसंद आएगा तो एक बार इसे ज़रूर TRAI kijiye. अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें इस रेसिपी को बनाने के लिए दो टमाटर और दो प्याज को रफली कट करके लेना है। हमें बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, तो देख सकते हैं मैं मोटा मोटा कट करके ली हूँ। अभी एक हमें कुकर लेना है, कुकर में डाल देना है भिगोई हुई एक कटोरी काबली चने। ये पाँच छः घंटे पहले ही भिगो दी थी। इसे अच्छे से वॉश करने के बाद हमें कुकर में डाल देना है। और अभी हमें इसमें डाल देना है कटे हुए टमाटर और प्याज को। ये काफ़ी झटपट बन जाता है बहुत ही कम मेहनत में। तो देख सकते हैं मैं टमाटर और प्याज को डाल दी हूँ और दो हरा मिर्च डालना है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और अभी हमें इसमें डाल देना है दालचीनी का एक टुकड़ा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और एक डाल देना है इलायची, बड़ा वाला इलायची, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है छोले में। तो ये साबुत जो खड़े गरम मसाले हैं इसे ज़रूर डालिए। दो लौंग, एक तेज पत्ता और हमें इसमें चाय का फ्लेवर चाहिए तो आप चाहे तो चाय को बॉयल करके उसका पानी छान कर डाल सकते हैं या फिर टी बैग डाल सकते हैं इसमें। और मैं यहाँ एक कपड़े में बांधकर पोटली में डाल रही हूँ। ये काफ़ी मैं instant वाला बना रही हूँ तो इस तरीके से ज़रूर बनाएं। बहुत ही समय का बचत होता है। तो देखिए मैं पोटली बांध दी हूँ और इसे हमें डाल देना है। आपके पास टी बैग हो तो टी बैग भी डाल सकते हैं या फिर चाय को बॉयल करके उसका पानी को छान कर डाल सकते हैं। और अभी हमें यहाँ पानी डाल देना है। पानी इतना डालना है कि छोले हल्का नीचे चले जाएं, बहुत ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। तो देख सकते हैं इतना ही हमें पानी डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। और अभी हमें इसमें सारे मसाले भी डाल देना है। एकदम झटपट बनने वाला है तो क्यों ना सारा कुछ डाल दिया जाए कि मेहनत बहुत ही कम करना पड़े। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच जीरा पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो। और अभी हमें इसमें कुकर का ढक्कन लगा देना है और इसे मीडियम हीट पे तीन से चार सीटी आने तक पकाना है, जब तक छोले जो हैं अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे से कुक ना हो जाए। तो मेरे कुकर में तीन से चार सीटी में छोले अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो देखिए कुकर का प्रेशर निकल चुका है। तो अभी हमें छोले को चेक कर लेना है। कलछुल में एक छोले, दो छोले निकालना है और इसे चेक करना है। एकदम छोले सॉफ्ट होने चाहिए। तो देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुका है, इसका छिलका भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। तो छोले बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। अगर आपका छोला कम कुक हुआ होगा तो एक दो सीटी और लगा लीजिएगा। और अभी हमें चाय वाला पोटली, खड़े गरम मसाले सारा निकाल लेना है, क्योंकि ये जब खाने में मुँह में जाता है ना तो टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। तो मैं अभी निकाल दे रही हूँ। और टमाटर का जो छिलका है उसे भी हमें निकाल लेना है। देखिए बहुत ही आसानी तरीके से निकल चुका है। और अभी हमें इसे मिक्स करना है। टमाटर प्याज जो है ना एकदम सॉफ्ट हो चुका है, इसमें हमें कोई मेहनत करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। गैस का फ्लेम ऑन कर लेना है और इसे एक कलछुल से चला लेना है। तो देख सकते हैं टमाटर कितने अच्छे से कुक हैं। सारे टमाटर, प्याज, हरा मिर्च अच्छे से कुक हो चुका है। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें बॉयल आ चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच क्रश करके kasturi methi. इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है छोले में और इसे हमें चला लेना है। तो kasturi methi को ना स्किप बिल्कुल नहीं कीजिएगा, इसे ज़रूर डालिएगा, काफ़ी बढ़िया इसे टेस्ट आता है छोले में। और अभी हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच gram masala powder, छोटी वाली चम्मच से, और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसे थोड़ी देर के लिए हमें कुक होने देना है। शुरू में गरम मसाला बिल्कुल नहीं डालिएगा, उससे इसका फ्लेवर बहुत ही कम हो जाता है। तो लास्ट में ही हमें डालना है और इसे ढक देना है। तो देख सकते हैं 10 सेकेंड हो चुका है, इसका ढक्कन हटाना है और इसमें कटे हुए धनिया पत्ता डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ग्रेवी एकदम परफेक्ट है। आपको अगर पतला ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा गर्म पानी भी इसमें डाल सकते हैं। देखिए कोई कह ही नहीं सकता है कि इतना झटपट ये छोला बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही कम मेहनत में देख सकते हैं, बहुत ही इंस्टेंट, बहुत ही टेस्टी छोला तैयार हुआ है। आप इसे बहुत जल्दी बना सकते हैं, बहुत ही कम मेहनत में। गर्मी के मौसम में ना किचन में रहने का मन भी नहीं होता है। तो देखिए बहुत ही टेस्टी छोला तैयार है। तो अभी हमें इसमें तड़का लगा लेना है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, तो मैं इसमें तो तड़का लगाऊँगी। तो देखिए मैं एक कलछुल में डाल दी हूँ दो चम्मच तेल, आधा चम्मच जीरा। जीरा हल्का ब्राउन हो चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है दो चुटकी हींग।
और अभी हमें इसमें डालना है तीन चार लहसुन के कलियों को इस तरीके से लंबा लंबा पतला पतला कट करके डालना है। इसे ज़रूर डालिएगा, इससे जो छोला का टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया आएगा। और एक लाल मिर्च डाल देना है और गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद ही इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है। एक चम्मच छोटी वाली चम्मच से लहसुन ब्राउन होने के बाद ही इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है और इसे तड़का लगा देना है। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी छोला बिल्कुल तैयार हो चुका है। काफ़ी ये टेस्टी बना है। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। बाकी तरीकों को ना यकीन मानिए भूल जाइएगा। इतना ये क्विक और इजी है, इतना सिंपल है, इतना आसान तरीके से बन जाता है, ना ग्राइंड करने का झंझट, ना भूनने का टेंशन, ना बहुत ज़्यादा किचन में टाइम का एक्सपेंड करना। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही हेल्दी टेस्टी छोला बनकर तैयार हो सकता है। कोई कह ही नहीं सकता है ना कि आप इतने जल्दी ये छोले को बनाकर तैयार किए हैं। देखिए कितना बढ़िया बना है, एकदम बहुत ही टेस्टी बना है। रोटी, भटूरे, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर रेसिपी को बनाइएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा। Thank you for watching.